Thank you. चौंक गए ना कि अब इसका रिप्लाई कैसे दें? कई बार हमारी लाइफ में आता है दोस्तों, जब हम किसी का हेल्प कर देते हैं, किसी का थोड़ा सा काम कर देते हैं, अगला हमें थैंक यू बोलता है। उस थैंक यू का रिप्लाई क्या होना चाहिए? बहुत सारे लोग हैं जो वेलकम बोलते हैं, लेकिन हर बार क्या वेलकम सही है? दोस्तों आइए आज एक नए सेशन के साथ में हूं जहां थैंक यू का अलग अलग कंडीशन पे क्या रिप्लाई हो सकता है, जिससे आपकी इंग्लिश और इम्प्रेसिव हो जाए और अट्रैक्टिव हो जाए। तो आइए सीखते हैं कि थैंक यू का अलग अलग कंडीशन में क्या रिप्लाई होता है। मित्रों, थैंक यू का जवाब अक्सर हम वेलकम के रूप में देते हैं, अक्सर हम वेलकम बोलते हैं थैंक यू के बारे में। अगर किसी ने हमें थैंक यू कहा तो हम जनरली वेलकम बोल देते हैं या फिर योर वेलकम बोल देते हैं, जिसका मतलब होता है आपका स्वागत है। मैंने जो हेल्प की उसके लिए अगर किसी ने थैंक यू कहा, धन्यवाद कहा, तो हम कहते हैं आपका स्वागत है, या थैंक यू बोलते हैं या योर वेलकम बोल देते हैं। ये तो नॉर्मल सी बात है जो मैक्सिमम लोग बोलते हैं। लेकिन आइए एक दूसरी बात करते हैं थैंक यू के बारे में डियर स्टूडेंट्स। जब हम किसी को थैंक यू तब बोलना हो जब हम किसी की थोड़ी सी हेल्प करते हैं, जब हम किसी की छोटी हेल्प कर दें मित्रों, तब हम थैंक यू का रिप्लाई क्या दें। जैसे हम किसी की पेन उठा दें, जैसे हम किसी की रुमाल उठा दें अगर गिरी है, तो जब हम उसकी हेल्प करते हैं तो अगला थैंक यू बोलता है। उस समय याद रखिएगा, जब किसी की छोटी सी प्रॉब्लम को सॉल्व कर दे, छोटी सी प्रॉब्लम की हेल्प कर दें, तो हमेशा थैंक यू का रिप्लाई होता है नो प्रॉब्लम। मतलब आपकी छोटे से हेल्प करने पे हमें कोई समस्या नहीं हुई, तो इसकी भी कोई बहुत ज़रूरत नहीं है। तो अगर छोटी सी हेल्प के लिए कोई हमें थैंक यू बोल रहा है तो मित्रों हमेशा उसे नो प्रॉब्लम बोलें, ठीक है। जैसे किसी की आपने हैंकी उठाई और दे दी, गिरी थी उठा के दे दी, अगले ने कहा थैंक यू, थैंक यू भैया ना, थैंक यू फ्रेंड या थैंक यू सर, तो आप बोले नो प्रॉब्लम, राइट। आइए अब आगे समझते हैं एक चीज और। जैसे जब आप किस जब आपने किसी की हेल्प तो की हो, जब आपने किसी की हेल्प तो की हो, लेकिन आपको ज्यादा मेहनत करनी पड़ी हो। जैसे आप कार में बैठते हैं, कार में बैठते ही आपके फ्रेंड कहते हैं कि यार मैं अपनी वॉच तुम्हारे रूम पे भूल आया हूं, तो तुम कार को बंद करके सीधा फिर ऊपर आते हो, तीसरे फ्लोर अपने रूम पे आते हो, फिर देखते हो हाँ उसकी वॉच है, फिर ले जा करके देते हो। अब वो आपको थैंक यू बोलता है, आपको उसकी हेल्प में ज्यादा मेहनत करनी पड़ी। और जब आपको किसी की हेल्प में मेहनत ज्यादा करनी पड़ी हो तो आप थैंक यू का reply it's okay. It's okay का मतलब यह है कि आपने हेल्प तो की लेकिन बहुत ज्यादा खुश नहीं है। मतलब कहने का क्या है कि आपने हेल्प तो की लेकिन बहुत ज्यादा खुशी नहीं हुई। जब इस तरीके के काम, जब आपको हेल्प तो करनी पड़ी लेकिन मेहनत भी बहुत करनी पड़ी आपको हेल्प में, तो अगले के थैंक यू का रिप्लाई आप इट्स ओके. जैसे किसी को हॉस्पिटल लेके जाएं, मान लीजिए आपको बहुत मेहनत करनी पड़ी, भाई बाइक निकाले, उसको बैठा है, हॉस्पिटल तक लेकर गए, उसने कहा भैया थैंक यू, तो आप कहोगे इट्स ओके. एक चीज लेकिन ध्यान देना, रिप्लाई थैंक यू का रिप्लाई जब भी दें आपके फेस पे थोड़ी सी स्माइल होनी चाहिए।
स्माइल ज़रूर होनी चाहिए। मित्रों, याद रखिएगा थैंक यू का जब भी रिप्लाई दें तो स्माइल फेस पे ज़रूर रखें। ये बात हो गई। और आइए एक कंडीशन में देखते हैं, जब आप किसी को सरप्राइज़ दे रहे हो किसी, किसी अच्छी चीज़ के लिए, किसी को पार्टी दे रहे हो, मान लीजिए आपकी वाइफ है, मैरिज एनिवर्सरी पे वाइफ को क्या कर दिया आपने, क्या कर दिया भाई, पार्टी दे दिया वाइफ को, सरप्राइज़ पार्टी। वो आती और देखती है आपने सारी चीजें सजा रखी हैं, चौंक जाती है, सरप्राइज पार्टी। वाइफ आपको बोलती है थैंक यू डियर, तो आप बोलोगे it's my pleasure, it's my pleasure, right. It's my pleasure का मतलब है ये मेरा सौभाग्य है। क्लियर हो रही है बात? तो जब आपको किसी को, आप किसी को सरप्राइज दें तो वहाँ पर thank you का रिप्लाई वेलकम नहीं करके आप इट्स माय प्लेजर बोलें। जैसे माता पिता की आपने कोई हेल्प कर दी, आपकी, आपकी ड्यूटी है, और पापा ने आपको कहा बेटा थैंक यू, तो आप बोलो नहीं पापा इट्स माय प्लेजर. समझ में आ रही है बात? तो यहाँ पे thank you it's my pleasure बोलें। समझ में आ रही है बात? लेकिन याद रखिएगा थैंक यू को बोलते समय चेहरे पे स्माइल होनी चाहिए, थैंक यू का रिप्लाई देते टाइम। अब बात है कि अगर आप कोई बिजनेसमैन है भाई, वर्किंग पर्सन है, वर्किंग पर्सन है तो कम से कम 100-200 लोग डेली आपसे मिलते हैं और आपको चूँकि आप उनकी हेल्प करते हैं, नई नई वैरायटीज प्रोवाइड कराते हैं, क्वालिटीज प्रोवाइड कराते हैं, उसको एक्सप्लेन करते हैं, उनकी हेल्प करते हैं, राइट। तो अगर आप बिजनेसमैन हैं और आपको कोई थैंक यू बोल दे तो, तो आप बोलेंगे I am happy to help, I am happy to help, right. क्योंकि आपका काम ही है मदद करना लोगों की, और मदद करने में आपको खुशी भी होनी चाहिए। तो अगर आप बिजनेसमैन हैं और अगले ने आपको थैंक यू बोला तो आपको बोलना है I am happy to help, जिसका अर्थ होता है कि मैं आपकी मदद करके खुश हूँ। क्लियर हो रही है बात? तो याद रखिएगा अगर आप बिजनेसमैन हैं, आप वर्किंग पर्सन हैं, आप लोगों से डील करते हैं, ढेर सारे लोग आपको मिलते हैं और वो थैंक यू बोलते हैं, तो आप सिंपली बोलिए I am happy to help, right. आइए अब आगे बात कर जाते हैं, जब आप किसी अपने रिश्तेदार की हेल्प कर रहे हो, अपने बहुत रिलेटिव जिन्हें आप जानते हो, राइट। कई बार जिंदगी में आता है ना कि हम अपने उन लोगों की हेल्प करते हैं जो हमारे रिलेटिव हैं या हम जिन्हें बहुत क्लोजली जानते हैं। तो याद रखिएगा अगर वो थैंक यू बोलते हैं, उनके हेल्प पे वो थैंक यू बोलते हैं, तो आप बोलिए मेंशन नॉट. किसने कहा थैंक यू? जैसे आप क्या करते हैं, मामा के लड़के के साथ जा रहे हो, राइट, उसका एग्जाम दिलाने। अब उसका एग्जाम दिलाने आप जाएँ, जाते हैं और उसका जब एग्जाम खत्म होता है, जब आप विदा हो रहे होते हैं, वो उससे दूर जा रहे होते हैं, वो कहता है भैया थैंक यू फॉर दिस, तो आप बोलोगे मेंशन नॉट. मेंशन नॉट का मतलब है इसकी जरूरत नहीं है, राइट, क्योंकि हमारे जो रिलेटिव है वो हमारी ड्यूटी है कि हम उनकी हेल्प करें। तो याद रखिएगा अगर आपके किसी रिलेटिव ने, ने आपको थैंक यू बोला तो आप मेंशन नॉट या नो नीड भी बोल सकते हैं ना, जरूरत नहीं है, थैंक यू की जरूरत नहीं है, मेंशन नॉट. क्लियर हो रही है बात? आपके बड़े भाई ने आपको थैंक यू बोला, आप मेंशन नॉट बोलिए। फादर ने थैंक यू बोला, आप मेंशन नॉट बोल दीजिए। क्लियर हो रही है बात? अगर आपने उनकी कोई हेल्प की है तो समझ में आ रही है।
तो डियर स्टूडेंट्स, ये सेशन था अलग अलग तरीके से थैंक यू का रिप्लाई कैसे कर सकते हैं। इस तरीके की नई नई चीज़ें अगर आप सीखना चाहते हैं तो मेरे चैनल पर लगातार बने रहें। मेरे वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट जरूर करें। ऐसे ही अच्छी वीडियो लेकर आऊंगा जो आपके स्पीकिंग इंग्लिश और कॉन्फिडेंस सबको मजबूत करने वाला है। अभी के लिए इस सेशन में इतना ही। Have a nice time all.